ब दिल शुडेंक्सिही स्टार्ट करते हैं क्लाशार्ट के लिए सब्जेक्ट गैमेस्ट्री को पढ़ना जैसे कि आप जानते हैं Through Chemistry में कि हम लोग प्राकरेटिक रबर को पढ़ेते हैं चली उसके आगे हम लोग संस्लेसित रबर को पढ़ना शुरू करते हैं तू टॉपिक्स बनाएंगे संसलेशित BRAB के बाएंगे तो संसलेशित रबर टॉपिक्स बनाएंगे उसके नीचे first arrow देखेंगे फर्स्ट आरो देकर लिखेंगे प्राक्रितिक रब्बर की सीमित गुनवता एवं उपलब्धता के कारण बैज्यानिकों द्वारा बैज्यानिकों द्वारा प्राक्रितिक रब्बर के सद्रिश्य संसलेशित रब्बर का निर्मान किया गया जिसे जिसे संसलेशित रब्बर नाम देया गया जिसे संसलेशित रब्बर नाम देया गया ध्यान रखिए कि जो संसलेशित रब्बर अभी हम लोग पढ़ रहें अखिर एक्च्वली इसका निर्मान कब हुआ अखिर क्यों हुआ तो आपको पता होना चाहिए कि मुख्य रूप से प्राकृतिक रब्बर और संसलेशित रब्बर दो केटेगराईज दो परकार में बाटा गया खिसको तो दो परकार में बाटा गया था प्राकृतिक बहुलग को कि प्राकृतिक बहुलग ही प्राकृतिक रब्बर और संसलेशित रब्बर के रूप मे यानि कम है इसके वजह से एक और हमको रबर का बैज्यानिकों का द्वारा परियोग के द्वारा उसको निर्मान किया गया जिसको संसलेसित रबर नाम दिया गया ठीक है जिसको हम लोग तो कोई पुछे का किया कि संसलेसित रबर का निर्मान क्यों किया गया तो इसका मुख् हो सबस्क्राइब आप queaker जो बैज्यानिक है उपर हित chips के जैसा ही एक संसलेशित रबर का निर्मान किया जिसको संसलेशित रबरर नाम दिया गया तो यह सारा चेज कर Els Sich सित रबर के प्रकार कितने होते हैं तो इसके भी प्रकार होते हैं तो नेक्स्ट एरो में लिखा जाए इसके इसके तीन प्रकार है इसके तीन प्रकार है ठीक इसके तीन प्रकार है कौन-कौन से प्रकार है चले देखते हैं तो पहला में लिखा जाए फॉर्स्ट नियो प्रि रबर पहला का नाम है नियोप्रिन रबर दूसरा का नाम है ब्यूना एन रबर ब्यूना एन रबर ठीक है और तीसरा में लिखा जाए ब्यूना एस रबर याद रखिएगा संसलेसित रबर के कितने परकार है तो संसलेसित रबर के तीन परकार है तेक है कौन कौन से तो पहला का नाम है नियोप्रिन रबर दूसरा का नाम है ब्यूना एन कैपिटल एन ब्यूना एन रबर और तीसरा का नाम है ब्यूना एस रबर तो चलिए हम लोग बारी बारी से सीखते हैं कि आखिर नियो प्रिन रबर क्या है तो अब हम लोग टॉपिक में टॉपिक बनाएंगे नियो प्रिन रबर नियो प्रिन रबर ये टॉपिक्स बनाएंगे नियो प्रिन रबर अब नियो प्रिन रबर के बारे में हम लोग अलग अलग चीज देखे कि इसका परिचय के बारे में इसका गुन क्या है इसका उपयोग क्या है तो इसके बारे में हम लोग नियोप्रिन के रबर के बारे में अलग अलग चर्चा करेंगे तो सबसे पहले पॉइंट ए बनाएंगे नियोप्रिन में उसका लिखेंगे परिचय कि आखिर नियोप्रिन का बहुलक है यानि कि दोस्त आप याद रखिएगा कि जो नियोप्रिन बनता है वो किस से बनता है क्लोरोप्रिन से बनता है जब कि प्राकृतिक रबर किस से बनता है तो आईसोप्रिन से बनता है ठीक है उसी तरीके से पूछा जाएगा कि क्लोरोप्रिन का बहुलक कौन है तो नियोप्रिन रबर इसलिए लिखा गया है कि परिचे में लिखे हैं यह हमने कौन नियोप्रिन रबर किसका बहुलक है तो क्लोरोप्रिन का बहुलक है ठीक है तो याद रखेगा नियोप्रिन जो है क्लोरोप्रिन का बहुर लख है अब यानि कि यह हुआ कि छोटे-छोटे क्लोरोप्रिन को मिला कर एक बहुत बड़ा अनु का निर्मान होता है जिसको नियोप्रिन रबर कहता है तो यह सबसे इंपोटेंट याद रखने वाला तो CH2 double bond CH single bond C के साथ chlorine जूड़ा हुआ है और double bond CH2 इसकी अगर N atom रहेंगे N का मतलब बहुत सारा यानि 11000 से 20,000 जब इस chloro-print की संख्या होगी इस chloro-print की संख्या N N का मतलब 11000 से 20,000 तब जाके किसका भेलू कप होगा हमें पता तब जाकर नियो-print बनेगा यानि कि CH2 CH double bond CCL और CH2 यह हम लोगों को यहाँ पर whole N करेंगे यानि कि ऐसा-ऐसा bond जूड़ा हुआ है इसका मतलब यह हुआ कि इधर भी bond जूड़ सकता है इधर भी यानि total N होगो है तो ऐसा-ऐसा end हो यहाँ पर जूड़ेगा तब जाके निर्मान होगा किसका नियो-print rubber का नियो-print rubber ठीक है तो क नियो-print rubber का मतलब क्या है इसका परिचा में लिखे हैं कि यह chloroprene का बहुलक है और chloroprene के ही मिलने से नियो-print का निर्वान होता है यह हम लोग A के परिचा में सिखे अब चलिए हम लोग B के गुन में नमबर 2 में बनाया जाए गुन ठीक है अब गुन में इसके क्या-क्या ग कि यह पता चलेगा कि chloroprene सही किसका निर्मान होता है नियो-print का यह N तो दिखाया गया है कि 11,000 से 20,000 ऐसा लिया गया है उतना ही यहां पर निचे निचे देने का मतलब है कि वो bond में जूड़ेगा एक ही साथ जूड़ेगा तो B में लिखा जाए गुन गुन के arrow लिखेंग इसके निम्न लिखित गुन है इसके निम्न लिखित गुन है किसके निम्न लिखित गुन तो नियो-print rubber के अब इसके क्या-क्या गुन है तो पहला में लिखा जाए पहला इसका तनन सामर्थय उच होता है तनन सामर्थय उच होता है इसका मतलब है हुए कि जादा उसको हम ल ला सकते हैं तो इस ताप पर भी रहता है यानि कि यहां पर हम लोग देख पा रहा हूंगे जब हाई temperature देंगे फिर भी ये क्या होते हैं अस्थाई रहते हैं फिक्स रहते हैं ठीक है चलिए थर्ड नमबर थर्ड नमबर यह प्राक्रितिक रबर से मजबूत रहता है यह प्राक्रितिक रबर से मजबूत रहता है तो तीसरा पोईंट हम लोग इसका गुन में लिखें कि प्राक्रिटिक रबर से स्ट्रोंग होता है कौन नियोप्रिन रबर तो याद रखिएगा नियोप्रिन रबर जो है प्राक्रिटिक रबर से भी मजबूतिफ होते हैं तो हम लोग पहला इसका परिचाय देखें, गुन देखें नियोप्रिन का, अब लास्ट हम लोग इसका C point उपयोग के बारे में चर्चा कर लेते हैं, तो उपयोग लिखके C में उपयोग लिखकर arrow देंगे, उपयोग में arrow देकर लिखेंगे कि नियोप्रिन रबर के निम्द लिखित हैं, पहला इसका उपयोग बिधूत रोधी तार के निर्मान में किया जाता है, इसका उपयोग बिधूत रोधी तार के निर्मान में किया जाता है, इट मिन्स कि जब आप तार का कवरिंग देखते हैं जब आप वायर लाते हैं बल वेगर जलाने के लिए तो उस वायर के उपर जो कवर किया रहता है देखते होंगे कि लपेटा हुआ रहता है एक के निचे ऐसे ऐसे दूसरा तार और पहला तार ऐसे ऐसे लपेटा हुआ रह जो उपर कवरिंग रहता है ना उपर कभर की आर्जेर रहता है उस अलमुनियम के उपर या तामबा के तार के उपर वही यूज हुआ रहता है कि इसका तो इसका नियोप्रिंट रबर का है यानि कि इसका पहला उपयोग है कि तार का उपर विधूत रोधी जो बनाया जाता ह प्लास्टी का उसमें नियो प्रिन् रब्बर का इस्तेमाल होता है दूसरा में लिखेंगे इसका उप्योग तो सेकेंड में लिखा जाए इसका उप्योग वाहन के टायर में वाहन के टायर में मिसरन के रूप में किया जाता है मिसरन के रूप में किया जाता है जी यहां आपको पता होना चाहिए कि जो वाहनों के टायर बनते हैं उस टायर में भी नियोप्रिन रबरगी कुछ मात्रा होती है इसलिए यहां लिखा हुआ है कि इसका उपयोग वहाँ के टायर में मिसरन के रूप में किया जाता है मिसरन बोले तो कुछ मातरा नियोपृnorm का भी रहता है और भी उसमें कोई तरह के मैटरियल्स मिलाए जाते हैं टायर बनाने में ठेक है तो कुल मिला कर देखा जाये तो ये हम लोगों का उप्योग था किसका नियो परिं रबर का जैसा कि आप जानते हैं हम लोग संसलेसित रबर को तीन भाग में बाटे हैं नियोप्रिन रबर, ब्यूना एन रबर और ब्यूना एस रबर तो अब टॉपिक बनाये जाए ब्यूना एन रबर के बारे में कि आखिर ब्यूना एन रबर क्या है तो यहां लिखा जाए ब्यूना एन रबर यह टॉपिक्स बनाए जाए नेक्स टॉपिक और इसके नीचे एरो देंगे लिखा जाए यह यह ब्यूटा डाइन ब्यूटा डाइन यह ब्यूटा डाइन का एक बहुलक है इसका मतलब आपको क्या समझना आया कि ब्यूटा डाइन के ग्यारा हजार से बीस हजार जब अनू आपस में मिलेंगे तब जाकर ब्यूटा एन रब्बर का निर्मान होगा यानि कि ब्यूटा इन रब्बर के बारे में इसका बहुत ज़्यादा उप्योग या गुन नहीं है और नहीं ब्यूटा एस रब्बर का है ठीक है लेकिन इसमें हम लोगों को ये जान लेना जरूरी है कि ब्यूटा इन रब्बर का निर्मान कैसे होता है क्योंकि हम लोग सबसे important है Neoprene Buna N और Buna S तो बहुत ज़्यादा मतलब बोल सकते हैं कि ज़्यादा useful नहीं है इसलिए इसके बारे में उतना details हम लोगों को नहीं पढ़ना है जितना कि Neoprene rubber के बारे में पढ़ना था Neoprene rubber में हम लोग देखे परिचय अलग देखे इसका गून अलग देखे इसका उप्योग अलग देखे लेकिन दोस्त बाकी के जो Buna N और Buna S rubber है इसमें सिर्फ हम लोगों को ये सिखना है कि Buna N rubber का बहुलक कौन है यानि कि इसके बहुलक कौन है ये किस से बनता है मिलकर तो ये हम लोग फर्स्ट टापिक में ही सिख लिए कि Buna Dine Buna Dine का एक बहुलक है अब इसको Buna Dine के बहुलक को समझने के लिए अथार्थ में करके लिखा जाए अथार्थ Buna Dine का फार्मूला क्या हो सकता है तो Buna Dine का फार्मूला CH2 Double Bond CH Single Bond CH Double Bond CH2 ये रहा आपका अगर इसका N N मतलब 11,000 से 20,000 Atom Buna Dine का ये कौन सा है तो ये है Buna Dine Buna Dine बोलते हैं अगर इसको IOPC नाम लिखेंगे तो Buna Dine 1,3 Dine होगा 1 पे भी Double Bond है और 3 पे भी Double Bond है इसलिए 1,3 Dine बोलेंगे ठीक है तो Butane 1,3 Dine इसको IOPC नाम है लेकिन इसको Short Form में Butadine कहते हैं अब इसी से निर्मान होता है किसका Buna N Rubber का इसमें होता क्या है तो CH2, CH, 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 CH2 ऐसा ऐसा कितना Atom? N Atom अगर यही 11,000 से 20,000 यही Butadine आपस में अगर जूड जाते हैं तब यह Butadine नहीं रहेगा यह Buta N Rubber बन जाएगा Buta N Rubber तो याद रखेगा इससे जो सवाल आ सकते हैं सिर्फ यह सवाल आ सकते हैं कि Buta N Rubber का बहुलक कौन है? तो Right Answer is Buta Dine यानि कि यह Buta N Rubber का जो बहुलक होता है वो क्या होता है? Buta Dine होता है उसी तरीके से दोस्तों Buta N Rubber भी है इसका जादा हम लोगों को डिपले नहीं पढ़ना है हलांकि यह जरूर पढ़ना है कि आखरे Buta N Rubber कैसे बनता है? तो Buta N Rubber टॉपिक के अंतर गजित इतना ही चीज़ों को आप नोट कीजिएगा और फिर से नेक्स डे हम लोग नेक्स टॉपिक में पढ़ेंगे बिउना इस रबर को तो दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर धन्यवाद